प्रिय छात्रों से प्रेम नमस्ते। आपने जो है पिछले अध्याय में, यानी कि पिछले पाठ में, कवि हरिवंश राय बच्चन द्वारा रचित कविता आत्म परिचय पढ़ी थी। आज हम उसी का दूसरा भाग, कवि हरिवंश राय बच्चन द्वारा रचित बुद्ध और नाच घर नामक काव्य संग्रह से एक गीत नामक कविता का हम यहाँ पर एक गीत कविता पढ़ेंगे। एक गीत कविता का सार या प्रतिपाद्य स्पष्ट कीजिए। एक गीत कविता श्री हरिवंश राय बच्चन द्वारा, क्या एक गीत कविता श्री हरिवंश राय बच्चन द्वारा रचित उनके गीत संग्रह निशा निमंत्रण से संकलित है या निशा निमंत्रण से लिया गया है। एक गीत कविता का काव्य संग्रह निशा निमंत्रण। प्रश्न बनता है, एक गीत कविता का काव्य संग्रह कौन सा है? निशा निमंत्रण। इसे कवि द्वारा रचित पुस्तक बुद्ध और नाच घर से लिया गया है। इसे कवि द्वारा रचित पुस्तक बुद्ध और नाच घर से लिया गया है। बच्चन जी हालावाद के प्रवर्तक कवि हैं। एक गीत कविता के माध्यम से कवि ने दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता के द्वारा मनुष्य के मनुष्य को समय पर मनुष्य को समय के बारे में अवगत करा गया है कि समय जो होता है वह किसी का इंतजार नहीं करता, समय व्यतीत होता चला जाता है। मनुष्य को किसी भी कार्य पर कार्य को समय रहते ही कर लेना चाहिए। समय परिवर्तनशील है। कहा भी गया है कि समय का चूका विद्यार्थी और डाल का चूका हुआ पक्षी कहीं का भी नहीं रहता। तो एक गीत कविता के द्वारा कवि ने समय पर प्रकाश डाला है।
बच्चन जी हालावाद के प्रवर्तक कवि हैं तथा आधुनिक Hindi साहित्य के महान साहित्यकार माने जाते हैं। प्रस्तुत कविता में कवि ने समय के व्यतीत होने के एहसास के साथ, व्यतीत का अर्थ है यहाँ पर बीतना, यानी कि बीत, बीतते होने के एहसास के साथ, एहसास का अर्थ है महसूस के साथ साथ लक्ष्य तक पहुँचने के लिए, यानी कि मनुष्य को अपना समय व्यर्थ में न गंवा कर अपनी मंजिल तक पहुँच जाना चाहिए। पहुँचने के लिए प्राणी द्वारा कुछ कर गुजरने के जज्बे का चित्रण किया है। इस कविता में कवि की रहस्यवादी चेतना भी मुखरित हुई है। मैंने पहले आपको बताया था कि समय चिर परिवर्तनशील है, जो निरंतर गतिशील है। समय कभी भी किसी का इंतजार नहीं करता, वह अपनी एक निश्चित दिशा में चलता रहता है। आमतौर पर विद्यार्थी सोचते रहते हैं कि आज नहीं कल, कल नहीं परसों, इस प्रकार अपने कार्य को कार्य को करते रहते हैं और वो कार्य कभी भी पूरा नहीं हो पाता। आज का कार्य आज ही करना यानी कि समय की गति को दर्शाता है। यह क्षण मात्र भी नहीं रुकता और न ही किसी की परवाह करता है। क्षण मात्र का मतलब है थोड़े से समय के लिए भी नहीं रुकता और न ही किसी की परवाह करता है। यहाँ प्रत्येक प्राणी अपनी मंजिल, प्रत्येक प्राणी अपनी मंजिल को पाने की चाह लेकर जीवन रूपी मार्ग पर निकलता है। क्या बताया? प्रत्येक प्राणी यानी कि प्रत्येक मनुष्य अपनी मंजिल, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए, प्राप्त करने की चाह से लेकर जीवन रूपी मार्ग यानी कि मुझे किस रास्ते पर आगे निकलना है, इस पर प्रकाश डाला है। वह यह सोचकर अति शीघ्रता से चलता है, यानी कि मनुष्य यह सोचकर अति शीघ्रता से या जल्दी जल्दी से चलता है कि कहीं उसे रास्ते में, कहीं उसे रास्ते में चलते चलते रात न हो जाए। उसकी मंजिल भी उससे दूर नहीं, यानी कि जब वह चलता है तो चलते चलते वह यह सोचता है कि अब मेरी मंजिल ज़्यादा दूर नहीं है, अर्थात मैं अपनी मंजिल पर शीघ्र से शीघ्र तक पहुँच जाऊँगा।
उसकी मंजिल भी उससे दूर नहीं, फिर वह चिंता में मगन रहता है। पक्षियों के माध्यम से कवि ने समय के महत्व को दर्शाया है कि पक्षियों के बच्चे भी अपने घोंसलों में अपने माँ बाप को न पाकर परेशानी से भर उठते हैं। सुबह होती है, पक्षी जो होते हैं अपने छोटे नन्हे बच्चों को घोंसले में छोड़कर, छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों को घोंसलों में छोड़कर दिन भर परिश्रम करने के लिए अपने घोंसलों से दूर चले जाते हैं। उसी प्रकार मनुष्य भी प्रातःकाल होते ही अपने किसी कार्य के लिए या अपने किसी लक्ष्य के लिए या अपनी किसी मंजिल पाने के लिए अपने घर से निकल, निकलता है और जैसे ही शाम होती है तो उसको घर वापस पहुँचने की चिंता सताने लगती है। उसी प्रकार पक्षियों के बच्चे भी अपने घोंसलों में अपने माँ बाप को न पाकर परेशानी से भर उठते हैं। घोंसलों में अपने बच्चे को अकेला छोड़कर गए पक्षी भी इसी चिंता में रहते हैं कि उनके बच्चे भी उनके आने की आशा में अपने अपने घोंसलों से झाँक रहे होंगे। जिस प्रकार मनुष्य भी जब अपने किसी कार्य के लिए सुबह, अपने किसी लक्ष्य के लिए या किसी मंजिल के लिए सुबह निकलता है और जैसे ही शाम होती है तो परिवार के सभी सदस्य उसका इंतजार करने लगते हैं। उसी प्रकार पक्षी, छोटे-छोटे पक्षी घोंसलों में अपने माता-पिता के वापस आने की इंतजार करते रहते हैं। जब जब भी बच्चे भी उनके आने की आशा में अपने अपने घोंसलों में झाँक रहे होंगे, जब जब भी ये ऐसा सोचते हैं तो यह भाव उनके पंखों में न जाने कितनी चंचलता एवं स्फूर्ति भर देता है। उसी प्रकार दिन भर का थका हुआ मनुष्य जब अपने घर की तरफ वापस मुंह करता है, यानी कि अपने घर की तरफ पहुंचने की आशा जगाता है, तो उसकी थकान दूर हो जाती है और वह जल्दी जल्दी अपने कदमों को आगे रखता हुआ अपने घर पहुंचने की आशा करता है और उसकी थकान बिल्कुल समाप्त हो जाती है। उसी प्रकार अपने जीवन रूपी मार्ग पर चलते चलते कवि यह चिंतन करता है कि उससे, कवि यह चिंतन करता है कि उससे मिलने के लिए कोई व्याकुल हो रहा है, कोई व्याकुल हो रहा है, बेचैन, व्याकुल का मतलब बेचैन हो रहा है, फिर वह किसके लिए इतनी शीघ्रता करें? जब भी कवि के मन में ऐसा प्रश्न उठता है तो यह प्रश्न उसके पैरों को सुस्त कर देता है तथा उसके हृदय में व्याकुलता भर देता है। इस प्रकार दिन अत्यंत शीघ्रता से व्यतीत हो रहा है, हो रहा है। तो एक गीत कविता के माध्यम से कवि यही संदेश देना चाहता है कि मनुष्य को अपना कार्य समय पर करना चाहिए, न कि उसे टाल मटोल करना चाहिए। अगर मनुष्य अपने कार्य को उचित समय पर नहीं कर पाता तो उसका कार्य कभी भी पूरा नहीं हो पाता और वह अपने लक्ष्य से भटक जाता है, अर्थात अपनी मंजिल से दूर हो जाता है। तो मनुष्य को कभी भी कोई कार्य अपना कल पर नहीं छोड़ना चाहिए। कहा भी गया कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, अब नहीं करेगा तो पल भर में परले हो रही है, करेगा कब। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।